दुनिया के तीन ही मोल और प्राचीन धर्म माने जाते हैं भौद्ध और शिख विचार धरा का उदे हुआ, वह यहूदि धर्म से इसाय और इसलाम धर्म की उत्पत्ति हुई दुनिया के सभी धर्मों की जड़ है ये तीनों ही धर्म लेकिन आज जड संकट में है जड़ के संकट में होने के कारण ही दुनिया में आतंक, धर्मानतरन, जाती बाद और तमाम तरह की साम्परदाइक, राजनितिक और आपरादिक सोच का बोलबाला होचला है तीन ही रास्ते हैं पहला जैन का रास्ता अनिश्वरवाद अर्थात इश्वर जैसे कोई ताकात नहीं है असंग के आत्माएं हैं और यह जगत आत्माओं का ही खेल है सभी की शक्ती से महाशक्ती का जन्म होता है सभी स्वतह, स्पृत है अपने आत्मा को इतना बड़ा करो कि तुम खुद इश्वर का पद प्राप्त कर सको प्रतेक यक्ती में इश्वर होने की ताकात है सभी कुछ बीज से वरक्ष हुआ जा रहा है श्रम करो, यही श्रमनों का धर्म है एक, दो, तीन या अद्वेत बुद्धी का जाल है संसार या आत्मा को बुद्धी से नहीं जाना सा सकता विशिष्टा, अनिश्वरवाद मंदिर मारगी भी है और मंदिर से दूर रहने वाले भी है अब दूसरा है यहुदी धर्म का रास्ता यहुदी धर्म का रास्ता कि इश्वर है और जबरदस्त तरीके से है जो इश्वर को नहीं मानता वा निंदा लायक है इश्वर नहीं या संसार बसाया और आदमी को बनाया और इश्वर से डरना जरूरी है इश्वर के दूत पैगंबर को मानू सब कुछ द्वेत है अर्थात दो है इश्वर है और यह जगत है इश्वर न्याई करता है इस दर्म के विश्ष्टा एक इश्वर वाद और मुर्ति पूजा पाप है तीसरा रास्ता जो उप्रोक्त दोनों रास्तों के बीच से निकलता है इसलिए उसे विरोधा भासी माना जाता रहा है वह है अद्वेत का मार्ग अद्वेत अर्थात न एक और नहीं दो और न तीन अर्थात दो जैसा दिखाई देने वाला एक इसका सिदा सा मतलब है कि वह है भी और नहीं भी वह नहीं जैसा है या वह है जैसा नहीं है इसे समझना मुश्किल है इसलिए सिर्फ मान लो कि ब्रह्म ही सत्य है और सत्य ही ब्रह्म है सत्य दो धातूवों से मिलकर बना सत्य और तत्य अर्थात ये भी और वे भी जो उपर उड़ता है वह उश्वर है और जो नीचे गिरता है वह जड़ है इस दर्म की विशिष्टा अद्वेतवादी न तस्य प्रतिमाह अर्थात उसकी प्रतिमाह नहीं बनाई जा सकती ये तीन तरक विशारधारा का जिक्र इसलिए कि आधनिक दुनिया में उक्त विशारधारा को और उनकी जन्म की परिस्थिती को कभी भी अच्छी तरीके से न तो समझ गया और नहीं समझाया गया यदि ऐसा होता तो दुनिया में उक्त धर्मों के प्रति इतनी उपेक्षा या नफरत नहीं होती लेकिन ये भी तैई है कि जो लोग अपने पुर्वजों का सम्मान नहीं करते और उन्हें याद नहीं करते उनका अस्तित्व जादा समय तक बरकरार नहीं रह सकता न प्रारंब है और न अंत तो कोई भी विचारधारा न तो प्रारंबिक है और नहीं अंतिम सत्य की तरह उसे स्विकार किया जा सकता है उक्त तीनों विचारधारों से सत्य कोरे विचार नहीं है हजारों और लाखों वर्च के अनुभूव के आधार पर लिखा गया अनुभूत सत्य बेसिक फंडामेंटल अर्थात यही है सार भूत मूल भूत तत्वा धन्यवारत यह आर कि अनुभूत तत्र है कि अनुभूत यही प отдел encima